टॉलफा में हम पिछले 18 साल से लाचार और बेसहारा जानवरों का निशल के लाज कर रही है पर हमें आज भी सबसे ज़ादा परिशानी मैगट वून सीजन में आती है इस दौरान हम बहुत से डॉक्स को रेस्क्यू करते हैं जो की काफी बड़े घाओ के साथ हमारे हॉस्पिटल में इलाज के लिए आते हैं किसी घाओ में जब मक्ही या मच्छर अंडे दे देते हैं तो उन अंडों से निकलने वाले कीडे मैगट होते हैं और ये कीडे डॉक्स के खाव को खा खा कर इतना बड़ा कर देते हैं कि उनकी हालत बहुत गंभीर हो जाती है। और समय पे इलाज ना मिलने से इन बच्चों की मौथ भी हो जाती है। हमारा बानना है कि इस दुनिया में जिस भगवान ने हमको बनाया है उसी भगवान ने इनहें भी बनाया है और ये भी उस मालिक के बच्चे हैं और हम इने इस तरह दर्द में तड़पता नहीं देख सकते। इसलिए हम इनको रेस्क्यू करके हमारे हॉस्पिटल आते हैं और यहां इनको बेस्ट ट्रीट्मेंट के साथ साथ बेस्ट केर और सबसे ज़ादा जरूरी बहुत सारा प्यार देते हैं जो इन मासूम बच्चों को नहीं मिल पाता। पिशले साल 2022 में हमने 500 से ज़ादा maggot wound वाले dogs का इलाज किया था उस वक्त dogs कुछ इस हाल में आये थे और हमने उन्हें ठीक करके वापस ऐसा कर दिया। इस साल हम 300 से ज़ादा maggot wound वाले dogs का इलाज कर चुके हैं और अभी भी रोज हमारे पास इस condition में dog आ रही हैं और हमारे पास इनका इलाज करते रहने के लिए funds खतम होते जा रही हैं। हम इनका इलाज करते रहना चाते हैं और इसी तरह इन dogs को बहतर जिंदगी देने के कोशिश करते रहना चाते हैं। लेकिन इस वक्त हमारी हालत कुछ ऐसी है कि हमारे सभी ग्यानल्स पुल हैं। हमारे पास जितना space available हैं, हम हर जगे dogs को रख रहे हैं। अगर और जरूरत पड़ेगी तो हम और करते रहेंगे। हमें जरूरत है तो आपके साथ की, आपके सपोर्ट की। इन dogs के लिए जो daily treatment की जरूरत पड़ती हैं, इनके घाव की रोज हमें dressing करनी पड़ती हैं। एक dog की treatment के लिए हमें लगभग 1100 रुपए का घर जाता है, जिसमें इनके खाने से लेकर दवाईयों तक लगातार, 2-3 महिने तक चलने वाले treatment का cost भी है। हिंदू माइथालोजी में dogs को काल भेरव का वहन बताया गया है। काल भेरव भगवान शिव का एक अवतार है। यहां तकि कई पौराने कहानियों में dogs को mention किया गया है। जब इन जीवों का संबंध हमारे भगवान के साथ जुड़ा है, तो हम इनसानों को भी इनकी मदद के लिए आगे आना चाहिए। आपकी एक छोटी सी help से हम किसी बेजुमान के जिन्दगी बचा सकते हैं। प्लीज हमें सपोर्ट करें ताकि हम ऐसे ही इन जानवरों को बचाते रहें। आप donations के लिए नीचे दिये link पर क्लिक कर सकते हैं।